आज हम बनाएंगे पत्ता गोभी, आलू और मटर की एकदम टेस्टी सी सब्जी। ये सब्जी खाने में तो टेस्टी है ही, साथ ही ये बहुत हेल्दी है। एकदम आसान रेसिपी है।
नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना।
आलू patta gobhi matar बनाने के लिए यहाँ मैंने लगभग 300 ग्राम पत्ता गोभी ली है। पहले हम इसे कट करके तैयार कर लेते हैं। तो इस तरह से लंबे लंबे पतले पतले पीसेस में आप इसे कट करके तैयार कर लीजिए। तो ये लीजिए, हमने सारी पत्ता गोभी को काट लिया है। पत्ता गोभी को काटने के बाद आप इसे अच्छे से पानी से वॉश कर लीजिएगा। यहाँ हमने लगभग आधा कप कच्चे मटर लिए हैं। फ्रोज़न मटर से भी आप ये सब्जी बना सकते हो। और दो आलू को काट कर पानी में डाल दिया है। सब्जी हम सरसों के तेल में बना रहे हैं, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है। इसे हम पहले धुआं उठने तक गर्म कर लेंगे। अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पर कर देंगे और इसमें हम सबसे पहले आधा छोटा चम्मच सरसों के दाने डालेंगे। इन्हें अच्छे से चटक जाने दीजिए। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा और एक चौथाई छोटा चम्मच हींग डालेंगे। अब हमने यहाँ पर एक प्याज को स्लाइस में काट कर लिया है। साथ ही मैंने एक हरी मिर्च को काट कर डाल दिया है। मैं इस रेसिपी में अदरक और लहसुन दोनों का ही इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ और फिर भी ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। प्याज को हम हल्का सा सॉफ्ट होने तक मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे। प्याज देखिए हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इसी वक्त आप हल्दी पाउडर डाल देंगे तो आपकी सब्जी का कलर बहुत अच्छा आएगा। हल्दी को बस अच्छे से मिक्स कर दीजिए और जैसे ही हल्दी अच्छे से मिक्स हो जाएगी हम इसमें आलू डाल देंगे। आलू को पानी से हटाकर मैंने चलनी में निकाल लिया था और अब हम आलू को करीब एक से डेढ़ मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर भुनेंगे। आलू को पकने में टाइम लगता है, इसके लिए आप पहले आलू को थोड़ा सा पका लीजिए, उसके बाद हम इसमें पत्ता गोभी डालेंगे। तो मैंने आलू को करीब एक से डेढ़ मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पर पकाया। अब हम इसमें मटर भी डाल देते हैं क्योंकि मटर भी हमने कच्चे लिए हैं। यदि आप फ्रोज़न मटर ले रहे हैं तो जब हम पत्ता गोभी डालें तब आप मटर डालिएगा। अब हम अच्छे से सबको पहले मिक्स कर लेते हैं और अब हम इसमें नमक डाल देते हैं। नमक डालने से आलू और मटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। इसे अच्छे से मिक्स कीजिए और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पर कर दीजिए और इसे ढककर तीन चार मिनट के लिए पकने दीजिए या जब तक आलू मटर हल्के से सॉफ्ट ना हो जाए। और आपको बीच-बीच में इसे चलाते रहना है क्योंकि हमने इसमें एक बूंद भी पानी नहीं डाला है। और फिर से सब्जी को ढककर पकाएंगे। सब्जी को ढककर पकाते हुए हमें लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं। आलू मटर काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसमें ये कटी हुई सारी पत्ता गोभी डाल देंगे। साथ ही हम पत्ता गोभी के हिसाब से थोड़ा सा नमक डाल देंगे। पहले मैंने आलू मटर के हिसाब से नमक डाला था और अब पत्ता गोभी के हिसाब से। पत्ता गोभी में ज़्यादा नमक की ज़रूरत नहीं होती है।
और अब हम सारी चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो जाने के बाद हम धीमी आंच पर सब्जी को करीबन चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे और बीच-बीच में चला दीजिएगा क्योंकि हमने इसमें पानी नहीं डाला है। सब्जी को पकाते हुए हमें लगभग चार से पाँच मिनट हो गए हैं और आप पहले आलू और मटर को चेक कर लीजिए। ये देखिए आलू सॉफ्ट हो गए हैं। तो बस अब हमने यहाँ पर एक टमाटर को बड़े टुकड़ों में काट कर लिया है और इसी के साथ हम इसमें सारे सूखे मसाले भी डाल देते हैं। हमने यहाँ पर दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और एक छोटा चम्मच किचन किंग मसाला लिया है। आप इसकी जगह आधा छोटा चम्मच गरम मसाला भी ले सकते हो। और इस सब्जी में मैं आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर डाल रही हूँ। इससे हमारी सब्जी बहुत ही चटपटी बनकर तैयार होगी। और बस अब हम इन मसालों को अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इस रेसिपी में मैंने जो टमाटर इस्तेमाल किए हैं वो देसी नहीं है, उनमें खट्टापन बहुत ही कम है। इसके लिए मैंने आमचूर पाउडर डाला है। यदि आप खट्टा टमाटर ले रहे हैं तो आमचूर पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है। हमने सारी चीज़ों को मिक्स कर दिया है। लो फ्लेम पर सब्जी को ढककर हम चार पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे, लेकिन बीच-बीच में आप इसे दो से तीन बार ज़रूर चला दीजिएगा। सब्जी को पकाते हुए चार से पाँच मिनट और हो गए हैं। आप देख सकते हैं टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। मटर और आलू को भी चेक कर लीजिए, ये भी पूरी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। यदि ना हो तो दो तीन मिनट के लिए और पका लीजिएगा। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। इस सब्जी में हरे धनिए की खुशबू बहुत ही बढ़िया लगती है। सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और बस मिक्स करने के बाद गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।